जब घर पर कोई भी सब्जी ना हो और समझ में ना आए कि क्या बनाएं तो एक बार इस बेसन से बनी हुई सब्जी को ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, आप पनीर और छोले खाना भूल जाएंगे। तो चलिए देखते हैं इसको हमें बनाना कैसे है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक पैन लिया है और इसमें हमें दो चम्मच ऑयल डालने के बाद आधा कटा हुआ शिमला मिर्च और आधा प्याज डाल देना है। इस तरह से देखिए मैंने इसको स्लाइस में काटा हुआ है। थोड़ा सा नमक डालने के बाद इसको हमें शैलो फ्राई कर लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा हमें इसको शैलो फ्राई कर लेना है और उसके बाद इसको हम निकाल कर साइड में रख देंगे। उसके बाद हम लेंगे ऑयल। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल लिया है। इसमें हमें जीरा, थोड़ा सा हींग डाल देना है और यहाँ पर मैंने लिया है करी पत्ता। ड्राई वाला करी पत्ता है तो इसको हमें इस तरह से तोड़कर डाल देना है। इससे सब्जी में फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। उसके बाद मैंने लिया है एक कटा हुआ प्याज जो कि मैंने बारीक चॉप करके रखा हुआ है। इसको भी हमें इसी में ऐड कर देना है और बहुत ज़्यादा इसको पकाना नहीं है हमें, बस हल्का सा कलर चेंज होने तक इसको हमें पका लेना है। तो यहाँ पर देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है। उसके बाद हमें लेना है टमाटर। तो यहाँ पर मैंने दो टमाटर को बारीक चॉप करके रखा हुआ था, इसको भी हमें इसी में डाल देना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हमें नमक डालना है स्वादानुसार। नमक डालने से टमाटर बहुत जल्दी से सॉफ्ट हो जाते हैं। अब इसको भी हमें मिक्स कर देना है और चलाते रहना है। जब टमाटर बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएंगे तो इसमें हम कुछ और मसाले भी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर दो चम्मच लेना है और इसको हमें इसी में मिक्स कर देना है। मसाले आप अपने अनुसार भी ले सकते हैं, अगर आप कम खाते हैं तो कम भी डाल सकते हैं। लास्ट में हमें डाल देना है गरम मसाला और इन सारे मसालों को हमें बढ़िया से मिक्स कर देना है। अब इनको अच्छे से भूनने के लिए हमें इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देना है ताकि सारे मसाले अच्छे से भुन जाएं, जले नहीं। तो यहाँ पर देखिए पानी डालकर इसको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। अब इसको हमें पकाने के लिए इसे ढककर छोड़ देना है और गैस की फ्लेम को एकदम लो कर देना है। हाई फ्लेम पर हमें मसाले नहीं पकाने हैं। जब तक हमारे मसाले पक रहे हैं तब तक हम सब्ज़ी की तैयारी कर लेते हैं। तो उसके लिए देखिए हमें लेना है बेसन। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच बेसन लिया है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालना है, थोड़ा सा इसमें डाल देना है हमें अजवाइन, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर। अगर आप लाल मिर्च पाउडर नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा हमें नमक डालना है और लास्ट में हमें इसमें डाल देना है मीठा सोडा।
थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा नहीं, बस चुटकी भर ले लीजिएगा और इस तरह से डाल देना है। अब हमें एक चम्मच के करीब ऑयल लेना है और इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स करने के लिए इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है। ध्यान दीजिएगा, पानी आपको एक साथ ज़्यादा नहीं मिलाना है थोड़ा थोड़ा करके डालना है। बैटर को हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। तो इस तरह से देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर यहाँ पर बैटर हमारा बहुत ही बढ़िया से तैयार हो चुका है। इसको हम कैसे बनाएंगे, क्या करेंगे, सारी चीज़ मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। और दोस्तों, ये सब्ज़ी इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि आप इसके आगे छोले और Paneer ki sabji खाना भूल जाएंगे। बेसन से बनी ये सब्ज़ी आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, जो भी इसको खाएगा कोई कह ही नहीं सकता ये बेसन से बनी हुई सब्ज़ी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक ऑयल की पॉलीथीन ले ली है, इसको हमें कट कर लेना है। अगर आपके पास ऑयल की पॉलीथीन नहीं है या फिर आप इसको नहीं लेना चाहते हैं तो इसकी जगह पर आप पाइपिंग बैग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने ऑयल के पैकेट को कट कर लिया है ताकि जो हमने बेसन का पेस्ट बना के रखा है इसको डालने में इसमें आसानी हो जाए। तो एक बर्तन लेना है और इस पॉलीथीन को इस तरह से खोल के हमें बर्तन में रख देना है। अब जो हमने बेसन का पेस्ट बना के तैयार किया है ना, इसको हमें इस पॉलीथीन के अंदर डाल देना है। बेसन का पेस्ट आपको इसी कंसिस्टेंसी में रखना है, बहुत ज़्यादा पतला आपको नहीं बनाना है, नहीं तो जो चने बना के हम तैयार करेंगे ना वो अच्छे नहीं बन पाएंगे। तो सारा का सारा बैटर हमें इसी में डाल देना है और उसके बाद इसको हमें इकट्ठा करते हुए एक कोने में ले जाना है इस तरह से देखिए। और अब हमें लेना है कैंची और कैंची की मदद से यहाँ पर छोटा सा कट लगा देना है। आप जितने बड़े चने बनाना चाहते हैं उतना बड़ा आप यहाँ पर कट कीजिएगा, उससे ज़्यादा आपको नहीं करना है। अब देखिए जो बेसन का पेस्ट है बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर सेट हो चुका है और हमारे मसाले भी भुन के तैयार हो चुके हैं। उसके बाद हमें लेना है मलाई। तो मैंने यहाँ पर फ्रेश मलाई का यूज़ किया है। अगर आप मलाई यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब हमें यहाँ पर छोले बनाने हैं। तो जो हमने पॉलीथीन तैयार की थी उसी से हमें यहाँ पर छोटे-छोटे बॉल्स बनाते जाना है इस तरह से। इससे आप देखेंगे सब्ज़ी देखने में बहुत ही टेस्टी लगती है और ऐसा नहीं कि ये पकते नहीं हैं, बहुत ही बढ़िया तरीके से पक जाते हैं, बिल्कुल टूटते भी नहीं हैं। अब देखिए इस तरह से हमें सारे छोले को इस ग्रेवी पर बना देना है और उसके बाद इसको हमें क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। अगर बच जाता है पेस्ट तो आप किसी प्लेट का यूज़ करके उस पर भी ये छोले बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सारा ही पेस्ट लगभग मैंने डाल दिया है, सारे चने बनके हमारे तैयार हो चुके हैं। अब इनको पकने के लिए हमें छोड़ देना है।
एक प्लेट से कवर कर देना है। तीन से चार मिनट के लिए आप इनको छोड़ दीजिएगा, ये बहुत बढ़िया तरीके से पक जाते हैं। अब ये बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं, बहुत अच्छे तरीके से ये सेट हो चुके हैं और इतना ज़्यादा फूले फूले बनते हैं, बिल्कुल भी टाइट नहीं होते हैं क्योंकि हमने इसमें मीठा सोडा डाला हुआ है, जिसकी वजह से ये बहुत बढ़िया तरीके से फूल जाते हैं। तो अब देखिए ग्रेवी को हमने मिक्स कर लिया है। उसके बाद जो हमने प्याज और शिमला मिर्च पका के रखा हुआ था, शैलो फ्राई करके रखा हुआ था, उसको भी हमें इसी में ऐड कर देना है, अच्छे से मिक्स कर देना है और उसके बाद ग्रेवी के लिए हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो अगर आप गाढ़ी ग्रेवी पसंद करते हैं तो थोड़ा सा कम पानी डालिएगा, अगर पतली ग्रेवी पसंद करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा पानी भी डाल सकते हैं। लेकिन ये सब्ज़ी थोड़ा सा गाढ़ी ही अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं अच्छी लगती है, तो आप इस तरह से इसको ज़रूर से बना के देखिएगा। अब देखिए पानी ऐड कर दिया है, बढ़िया से मिक्स करने के बाद इसको हमें कवर कर देना है। और जो हमने चने बनाए हुए हैं बिल्कुल भी टूट नहीं रहे हैं, आप देख ही सकते हैं। अब देखिए सब्जी में कितना बढ़िया कलर आया है और चने भी बढ़िया से फूल चुके हैं। तो बस ऐसे ही हमें रखना है। आप इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। अगर आपको लगता है कि ग्रेवी अच्छे से नहीं पकी हुई है तो आप इसको कवर करके और भी पका सकते हैं। तो यहाँ पर सब्ज़ी बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसको आप सर्व कर सकते हैं रोटी के साथ, पराठे के साथ, राइस के साथ आप इसको खा सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। Paneer ki sabji भी इसके आगे फीकी पड़ती है। आप देख ही सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से चने यहाँ पर बनके तैयार हो चुके हैं। बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि औरों तक भी ये वीडियो पहुँच सके और वो भी इसको ट्राई कर पाएँ। और वीडियो देखने के लिए आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो कल फिर मिलती हूँ इसी तरह की एक नई यूज़फुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye friends and thanks for watching.